Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So I am Neha Sethi. Welcome to Share Market with Neha Sethi. Friends, हम बात करेंगे Lloyd steel industries share के बारे में। करंट प्राइस है 14.01। लास्ट सेशन में रिटर्न दिया है 2.49% का पॉजिटिव। 1974 में ये कंपनी स्टैब्लिश हुई थी, इंजीनियरिंग इक्विपमेंट्स बनाती है। लेटेस्ट ऑफिशियल अनाउंसमेंट के अकॉर्डिंग सबको वेट है इनके क्वार्टर टू के रिजल्ट का, तो ज़्यादा वेट नहीं करना फ्रेंड्स। 27 अक्टूबर थर्सडे, 27 अक्टूबर थर्सडे को क्वार्टर टू का रिजल्ट आने वाला है और रिजल्ट कैसा आएगा तो रिजल्ट एक अच्छा रिजल्ट आने की ही उम्मीद है पूरी की पूरी। बहुत से सब्सक्राइबर इनके सितंबर क्वार्टर के shareholding pattern को लेके काफ़ी कंफ्यूज हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको वो ही क्लियर करवाऊंगी अच्छी तरह से और पिछले क्वार्टर से कंपेयर करके। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रमोटर होल्डिंग की। तो फ्रेंड जून में थी 57.65%, सितंबर में है 57.65%, सेम है, कोई चेंजेस नहीं है। एफ आई आईज की बात करें, जून में थी 0% और सितंबर में भी है 0%। तो एफ आई आई का इस शेयर में होल्डिंग नहीं है, 0% ही है। डी आई आईज की बात करें तो डी आई आईज की जून में होल्डिंग थी 0.05% एंड जो सितंबर क्वार्टर है उसमें भी है 0.05%, तो सेम है। अब बात आती है पब्लिक की। पब्लिक की होल्डिंग है जून में 42.29% एंड सितंबर में भी है 42.29%। So in short shareholding pattern में कोई भी चेंजेस नहीं है, जैसा सेम जून क्वार्टर में था वैसा ही सेम सितंबर क्वार्टर में भी है। अब हम सबको वेट है 27 अक्टूबर का कि रिजल्ट कैसा आएगा। कंपनी का प्रोज अगर आपको बताऊं तो company has delivered good profit growth of 41.5% CAGR over last 5 year. Last 5 year में कंपनी ने एक बहुत अच्छा रिटर्न बना के दिया है। एंड सेकंड पॉजिटिव पॉइंट है कि promoter holding has increased by 4.25% over last quarter. तो लास्ट क्वार्टर से अगर हम मार्च क्वार्टर से कंपेयर करें तो प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, बट सितंबर क्वार्टर में सेम है होल्डिंग, कोई भी चेंजेस नहीं है। सो shareholding pattern समझ आ गया होगा, कोई भी चेंजेस नहीं है। अब आपको कुछ भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें वेट है क्वार्टर टू के रिजल्ट का। रिजल्ट अच्छा आएगा। बहुत से सब्सक्राइबर ये भी पूछ रहे हैं कि मैम रिजल्ट अच्छा आएगा तो शेयर में कुछ मूवमेंट देखने को मिलेगी या नहीं। तो मैंने आपको फ्रेंड्स बता रखा है 13 टू 15 यही रेंज है, इसी रेंज में मूव कर रहा है। हमें यहाँ 15 रुपीज़ को ब्रेक करेगा तो एक अपट्रेंड रैली देखने को मिलेगी। बट हाँ, प्रॉफिट तो देखना ही है क्योंकि 10 करोड़ का प्रॉफिट आया था जून क्वार्टर में, तो कितना प्रॉफिट बढ़ के आता है तो हमें इससे ये पता लगेगा कि कंपनी वैसे तो काफ़ी स्ट्रांग है, बट क्वार्टरली रिजल्ट्स देखना, shareholding pattern जानना, कुछ भी चेंजेस मैनेजमेंट कर रहा है तो आपको अपडेटेड रहना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट कोई भी अपडेट आएगा शेयर से रिलेटेड, चाहे छोटे से छोटा अपडेट हो, मैं आपको ज़रूर बताती हूँ, बिकॉज ये एक मल्टी बैगर शेयर है, ये एक मल्टी बैगर रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। वन रुपीज़ का शेयर था ये दो साल पहले, तो वन रुपीज़ से ट्वेंटी नाइन तक चला गया और अभी भी अभी भी फ्रेंड्स कुछ डिस्काउंट में ही मिल रहा है। सो, ये एक मल्टी बैगर शेयर है, ये कंप्लीट पोटेंशियल रखता है बहुत ऊपर जाने का। सो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी हो। कोई भी नेक्स्ट अपडेट आएगा लॉयड स्टील शेयर से रिलेटेड मैं डेफिनेटली बताने वाली हूँ। अब तो फ्रेंड्स ट्वेंटी सेवन्थ को ही आएगा, आप बस बेल बटन प्रेस कर दीजिए। ट्वेंटी सेवन्थ को जैसे रिजल्ट आता है मैं आपको क्लियरली वीडियो के थ्रू ज़रूर समझाने वाली हूँ। आई होप वीडियो अच्छी लगी हो। चैनल को किया है फर्स्ट टाइम विजिट प्लीज़ कर दीजिए subscribe. Thank you so much.